हेलो दोस्तों, स्वागत करती हूँ आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Ramneer classes में। कक्षा नौवीं की गणित विषय की वर्कशीट हम सॉल्व करेंगे आज की। दिनांक है 24 जनवरी 2022, अध्याय है सांख्यिकी, टॉपिक है आंकड़ों का संग्रह। तो यहाँ पर हम देखेंगे पांच प्रश्न दिए गए हैं, पांचों प्रश्नों के उत्तर आप देखेंगे इस वीडियो में। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें और लाइक ज़रूर करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। क्वेश्चन नंबर एक देखिए, प्राथमिक आंकड़े व गौण आंकड़ों को परिभाषित करते हुए एक एक उदाहरण दीजिए। सबसे पहले देखेंगे प्राथमिक आंकड़े क्या होता है। तो ये है प्राथमिक आंकड़े प्रत्यक्ष रूप से पर्यवेक्षण द्वारा एकत्रित आंकड़े जो अपने मौलिक रूप में होते हैं, जैसे जनसंख्या, उत्पादन की मात्रा, कुल लाभ, कुल लागत आदि। प्राथमिक आंकड़े से गणना द्वारा द्वितीयक आंकड़े प्राप्त किए जाते हैं। तो ये है प्राथमिक आंकड़ों की परिभाषा। आप देखिए द्वितीयक आंकड़े, वे आंकड़े जिन्हें अनुसंधानकर्ता किसी अन्य संस्था द्वारा पहले से एकत्रित किए गए आंकड़ों से प्राप्त करता है, द्वितीयक आंकड़े कहलाते हैं। तो द्वितीयक आंकड़ों के उदाहरण क्या हो जाएंगे, जो प्राथमिक आंकड़े थे, जैसे प्राथमिक आंकड़े थे आपके जनसंख्या, उत्पादन की मात्रा, कुल लाभ, कुल लागत आदि। तो द्वितीयक आंकड़े हो जाएंगे जो प्राथमिक आंकड़ों से हमने प्राप्त की हैं। जैसे प्राथमिक आंकड़ों में हमने जनसंख्या के बारे में आंकड़े एकत्रित किए, तो द्वितीयक आंकड़े अगर वही जनसंख्या के आंकड़े कि किस देश में किस राज्य में कितनी जनसंख्या है, इसको हमने न्यूज़पेपर में प्रकाशित किया या किसी किताब में प्रकाशित करवाया, तो वो हमारे द्वितीयक आंकड़े कहलाएंगे। क्वेश्चन नंबर दो देखिए, एक माध्यमिक विद्यालय के कक्षा नौ के तीस छात्रों का भार किलोग्राम में निम्नलिखित है। उपयुक्त आंकड़ों को बारंबारता सारणी के रूप में निरूपित कीजिए। तो हमें बारंबारता सारणी बनानी है। देखिए मैंने बना रखी है इस तरह की बारंबारता सारणी। आपको सबसे पहले छात्रों का भार किलोग्राम में लिखना है, फिर मिलान चिन्ह लगाना है और बारंबारता लिखनी है। तो छात्रों का भार आप बत्तीस, तैंतीस, चौंतीस, पैंतीस, छत्तीस, सैंतीस और अड़तीस, यानी बत्तीस से लेकर अड़तीस किलो के मध्य है। मिलान चिन्ह लगाते जाना है और बारंबारता खींचती जानी है। ये आपको आता ही होगा कि जैसे आपके सवाल देखिए, सवाल में लिखा है चौंतीस, तो चौंतीस पे चौंतीस पे एक लाइन करेंगे और इसको कट करते जाएंगे। कट इसलिए करते जाएंगे ताकि आप कोई भी संख्या को डबल ना गिन ले, ये ध्यान रखना है आपको। बिल्कुल इस तरह से आपको इनकी एक बारंबारता सारणी बनानी है। ये सारणी बन जाएगी इस तरह से और फिर इसकी बारंबारता लिखनी है। आपने सारणी सही बनाई है गलत, वो डिसाइड करेगा आपका योग। देखिए तीस छात्रों का भार है तो हमारी बारंबारता का योग भी तीस आ रहा है, इसलिए ये आपकी सारणी बिल्कुल ही सही हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर तीन देखिए, किसी स्थान के तीस घंटों के पानी के बिल रुपयों में नीचे दिए गए हैं। वर्ग अंतराल दस लेकर एक वर्गीकृत बारंबारता सारणी बनाइए। तो यहाँ पर भी कुछ आंकड़े हैं, इनकी सारणी बनानी है। चलिए देखते हैं कैसे बनेगी।
तो इस तरह से बनेगी ये सारणी। सबसे पहले वर्ग अंतराल लेना है तो आपको बोला है दस दस का अंतराल लेना है, तो ज़ीरो से दस में यहाँ पर कोई संख्या थी नहीं, इसलिए मैंने डायरेक्ट दस से बीस का अंतराल लिया है। तो यहाँ हो जाएगा दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस, चालीस से पचास, पचास से साठ, साठ से सत्तर, सत्तर से अस्सी, अस्सी से नब्बे, नब्बे से सौ, सौ से एक सौ दस और एक सौ दस से एक सौ बीस तक की संख्या दे रखी है। फिर आपको मिलान चिन्ह देखना है, दस से बीस वाले के मिलान चिन्ह आपको यहाँ लगाने हैं। देखिए अगर बीस आएगा तो बीस अगले में आएगा, जैसे तीस आया तो इसमें आएगा, चालीस आया तो इसमें आएगा, ये अंतिम सीमा यहाँ नहीं माननी है, ठीक है। इस तरह आपको एक मिलान चिन्ह बनाने हैं और फिर बारंबारता काउंट करनी है। जैसे तीन है तो तीन, एक है तो एक, चार है तो चार, और इसी प्रकार इसका योग हो जाएगा अभी तीस, बारंबारता का योग आ रहा है तीस। तो इस तरह आप इसकी सारणी बना दीजिए। बारंबारता का योग तीस है और सवाल में भी यही दिया था तीस घंटे। तो देखिए सवाल, सवाल में आपका दिया है तीस घंटों के पानी के बिल, तो यानी कि योग तीस आ गया, इसका मतलब हमारा सवाल बिल्कुल सही है। सवाल नंबर चार है, द्वितीयक आंकड़े प्राप्त करने की विधियों के नाम लिखिए। तो द्वितीयक आंकड़े हम दो प्रकार से प्राप्त करते हैं। देखिए सबसे पहले है प्रकाशित स्रोत से, इसमें आ जाएंगे सरकारी स्रोत, अंतर्राष्ट्रीय प्रकाशन, पत्र पत्रिकाएं, व्यक्तिगत अनुसंधानकर्ताओं के प्रकाशन से, अनुसंधान संस्थाओं के प्रकाशन से, आयोग और समितियों की रिपोर्ट से और व्यापारिक संघों के प्रकाशन से। इसके बाद हम लिखेंगे अप्रकाशित स्रोत से, आंकड़ों के वे सभी स्रोत जो किसी अन्य अनुसंधानकर्ता द्वारा संकलित किए गए हैं और जिन्हें प्रकाशित नहीं किया गया है, अप्रकाशित स्रोत आंकड़े कहलाते हैं। ये आंकड़े सरकार, विश्वविद्यालय, निजी संस्थाएं तथा व्यक्तिगत अनुसंधानकर्ता आदि से प्राप्त किए जा सकते हैं जो विभिन्न उद्देश्यों के लिए आंकड़े संकलित करते रहते हैं। ये वे आंकड़े होते हैं जिन्हें प्रकाशित नहीं कराया जाता। तो द्वितीयक आंकड़ों के दो प्रकार के स्रोत हैं, प्रकाशित और अप्रकाशित। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर चार। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर पाँच, निम्नलिखित बंटन के लिए पाँच पाँच के वर्ग अंतराल लेकर बारंबारता सारणी का निर्माण कीजिए। तो ये है पांचवा प्रश्न। तो पाँच पाँच का अंतराल लेना है तो वर्ग अंतराल आप लेंगे जीरो से पाँच, पाँच से दस, दस से पंद्रह, पंद्रह से बीस, बीस से पच्चीस, पच्चीस से तीस, तीस से पैंतीस, पैंतीस से चालीस, चालीस से पैंतालीस। तो यहाँ वर्ग अंतराल, मिलान चिन्ह और बारंबारता। तो इसी प्रकार आपने जैसे पिछला सवाल किया था उसी प्रकार यहाँ मिलान चिन्ह लगाते जाना है और बारंबारता लिखनी है। तो जीरो से पाँच में एक, पाँच से दस में तीन, दस से पंद्रह में चार, पंद्रह से बीस में चार, बीस से पच्चीस में एक, पच्चीस से तीस में दो, तीस से पैंतीस में एक, पैंतीस से चालीस में एक और चालीस से पैंतालीस में तीन। इस प्रकार योग हो जाएगा बीस।
तो बीस योग है, आपका सवाल बिल्कुल सही है, देखें कैसे। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा ध्यान देना है। इस सवाल में जितने आंकड़े हैं, कितने हैं तो बीस ही आंकड़े हैं। अगर आंकड़े बीस है और योग भी बीस है, इसका मतलब हमारे, हमने बिल्कुल सही सही सारणी का निर्माण किया है। तो ये हो गए पाँच प्रश्न, पाँचों प्रश्नों के हल आपने देख लिए इस वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। जल्द मिलेंगे अगले वीडियो में।